भारतीय खिलाड़ियों ने TOKYO OLYMPIC के आधे सफ़र में अब तक दो मेडल पक्के कर लिए हैं, लेकिन अभी और मेडल पक्के हो सकते हैं, जिसके लिए आज 31 जुलाई का दिन बेहद अहम है। TOKYO OLYMPIC अपने आधे सफ़र पर आ चुका है। अब खेलों के इस महाकुंभ का आधा सफ़र और बचा है। भारतीय खिलाड़ियों ने TOKYO OLYMPIC के आधे सफ़र में अब तक दो मेडल पक्के कर लिए हैं, लेकिन अभी और मेडल पक्के हो सकते हैं, जिसके लिए आज 31 जुलाई का दिन बेहद अहम है। आज यानी 31 जुलाई को भारत कई सारी ऐसे खेलों में शिरकत करता दिखेगा जिनमें मेडल की उम्मीद परवान चढ़ती दिखेगी। शनिवार को भारत आर्चरी, मुक्केबाजी, BADMINTON, HOCKEY, शूटिंग, सेलिंग जैसे खेल में शिरकत करता दिखेगा। इसके अलावा एथलेटिक्स में भी भारतीय खिलाड़ियों का जोर देखने को मिलेगा। हालांकि जिन तीन खेल इवेंट से शनिवार को मेडल की उम्मीद जगती दिखेगी वो BADMINTON, आर्चरी और शूटिंग होंगे। अतनु दास और निशानेबाजों पर रहेंगी निगाह। मेंस आर्चरी में भारत के अतानु दास मेंस सिंगल में अपना प्री क्वार्टर मैच खेलने उतरेंगे, जिसमें उनका मुकाबला जापान के तीरंदाज से होगा। इसके बाद इस इवेंट का क्वार्टर फाइनल, सेमीफाइनल और फाइनल भी खेला जाएगा। मेंस सिंगल्स के अलावा तीरंदाजी के मेंस टीम इवेंट के मुकाबले भी होंगे। इसके अलावा महिलाओं के BADMINTON सिंगल्स में सभी की निगाहें पीवी सिंधु पर भी होंगी, जो अपना सेमीफाइनल मुकाबला खेलती दिखेंगी। वहीं शूटिंग में महिलाओं के 50 मीटर थ्री पोजीशन के इवेंट होंगे, जिसमें अंजुम मौदगिल और तेजस्विनी सावंत पर सभी की निगाहें होंगी।
वहीं मुक्केबाजी में भारत के मेंस बॉक्सर अमित पंघाल भी रिंग के अंदर हलचल मचाते दिखेंगे। महिला HOCKEY में जीत जरूरी। HOCKEY की टर्फ पर आज इकतीस जुलाई को भारतीय महिलाओं के लिए जीत बहुत ज़रूरी होगी। भारत की महिला HOCKEY टीम को अगर क्वार्टर फाइनल में पहुंचना है तो श, तो आज साउथ अफ्रीका को हर हाल में हराना होगा। इसके अलावा इस बात की भी दुआ करनी होगी कि आयरलैंड अपना आखिरी ग्रुप मैच हार जाए। साथियों, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाले वीडियो के बारे में इंफॉर्मेशन मिल सके। धन्यवाद साथियों।